सुरभारत्याः समुपासकेभ्यः नमो नमः। प्रिय शिक्षार्थियों, हमने पूर्व भाग में जाना किस प्रकार ग्रंथारंभ का प्रारंभ कर, ग्रंथारंभ करके भगवान भास्कर के वर्णन से ग्रंथ आरंभ होता है, जिसमें शिवराज विजय के प्रारंभ में भगवान भास्कर की स्तुति के माध्यम से हमें अपने संपूर्ण व्यवहारों को भगवान भास्कर के समान देदीप्यमान और ऊर्जान्वित करने की ओर प्रेरित करता है कवि। आइए हम आगे भी भगवान भास्कर की विशेषताओं के माध्यम से इस काव्य को समझेंगे और आत्मसात करने का प्रयास करेंगे। आगे कवि कहते हैं, एष एव अंगीकरोति उत्तरं दक्षिणं चायनम, एनेनैव संपादिता युगभेदाः, एनेनैव कृता कल्पभेदाः, एनमेव आश्रित्य भवति परमेष्ठिनः परार्धसंख्या, असावेव चरकर्ति बर्भर्ति जर्हर्ति च जगत्, वेदा एतस्यैव वन्दिनः, गायत्री अमुमेव गायति, ब्रह्मनिष्ठा ब्राह्मणा अमुम एव अहरह उपतिष्ठन्ते, धन्य एष कूलमूलं श्रीरामचन्द्रस्य, प्रणम्य एष विश्वेषाम् इति उद्देशन्तं भास्वन्तं प्रणमन् निजपर्णकुटीरात् निश्चक्राम कश्चित् गुरुसेवनपटुर्विप्रवटुः। आइए इसके सरल अर्थ को समझते हैं। भगवान भास्कर का वर्णन करते हुए आगे कवि कहते हैं कि एषः अर्थात ये भगवान भास्कर ही अंगीकरोति स्वीकार करते हैं, अंगीकार करते हैं, उत्तरम दक्षिणम च अयनम, इस उत्तर और दक्षिण रूपी अयन यानी मार्ग को भगवान भास्कर ही अंगीकार करते हैं। भारतीय जनमानस को जब हम देखते हैं तो भारतीय पंचांग में हमें उत्तरायण और दक्षिणायन के रूप में दो भेद दिखते हैं। आपको इसकी सबसे बड़ी घटना के रूप में स्मरण होगा कि शरशय्या पर लेटे हुए भीष्म पितामह अपने प्राण छोड़ने के लिए उत्तरायण का इंतज़ार करते हैं, उत्तरायण की प्रतीक्षा करते हैं। वह प्रतीक्षा हमें बताती है कि किस प्रकार इस समस्त काल को भगवान भास्कर के आधार पर दक्षिण और उत्तर के रूप में विभाजित किया गया है, जिससे उत्तरायण और दक्षिणायन यह दो दो भेद परिकल्पित किए गए हैं।
एनेनैव संपादिता युग भेदाः, युगों के भेद भी इन भगवान भास्कर के माध्यम से ही संपादित किए गए हैं। हम सभी जानते हैं भारतीय संस्कृति में युगों की परिकल्पना की गई है और ये युग है चार। कौन कौन से? सर्वप्रथम है सतयुग, उसके बाद त्रेता युग, उसके बाद द्वापर युग और उसके बाद जो वर्तमान में प्रवर्तमान है कलयुग। इस प्रकार चारों ही युगों के जो चार युगों के जो चार भेद है उन्हें भगवान भास्कर ने ही अंगीकार किया है, भगवान भास्कर ने ही संपन्न किया है। एनेनैव कृता कल्प भेदाः, इन्होंने ही कल्प के भी भेद किए हैं। कल्प कहते हैं इस संपूर्ण सृष्टि का जो उत्सर्ग यानी प्रवेश है, इस संपूर्ण सृष्टि का संहार और उत्पत्ति, इन दोनों को ही कल्प के नाम से जाना गया है। जितने समय तक यह सृष्टि रहती है, स्थिति रहती है, उत्पत्ति से लेकर स्थिति तक, वह संपूर्ण समय और संहार के बाद उतना ही समय, इन दोनों समयों को कल्प के नाम से जाना जाता है। एनम एव आश्रित्य भवति परमेष्ठिनः परार्ध संख्या। परमेश्वर की जो सबसे अंतिम संख्या है, सबसे उच्चतर संख्या है, परार्ध संख्या, वह भी भगवान भास्कर का ही आधार ग्रहण करती है। असौ एव, यह भगवान भास्कर ही चर करती, बार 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 इस सृष्टि को करते हैं यानी बनाते हैं। बर भरती इसका भरण पोषण करते हैं, जर हरती इसका संहार करते हैं। जर हरती च जगत, इस समस्त संसार को भगवान भास्कर ही चर करती बनाते हैं, निर्माण करते हैं। बर भरती उनका भरण पोषण करते हैं और जर हरती उनका संहार करते हैं। वेदा एतस्यैव वंदिनः, वेद भारतीय संस्कृति के मूल ग्रंथ माने हैं, उत्स माने गए हैं और वे उनकी संख्या चार स्वीकार की है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। वेदत्रयी भी स्वीकार की गई है, जहाँ पे उनकी संरचना के आधार पर वेदत्रयी कहते हैं, गद्य, पद्य और उभय भी। इस प्रकार से वेदत्रयी हो अथवा चार वेद हो, चारों ही वेद इसी भगवान भास्कर के वंदना करते हैं, वंदना करने वाले हैं, इसलिए उनको भगवान भास्कर के वंदी कहा गया है। गायत्री अमुमेव गायती, गायत्री इसी भगवान भास्कर का गान करती है, इनकी भगवान भास्कर की ही स्तुति करते हैं। ब्रह्मनिष्ठा ब्राह्मणाः अमुम एव अहरह उपतिष्ठन्ते। ब्रह्मनिष्ठ इस समस्त संसार के निर्माण में, समस्त संसार के आधेय ब्रह्म में लीन, ब्रह्म में निष्ठ जो ब्राह्मण है, वे अहरह यानी प्रतिदिन दिन रात इसी भगवान भास्कर का ही उपतिष्ठन्ते, इन भगवान भास्कर को ही आधार बनाते हैं, इन्हीं के माध्यम से अपने सभी कार्यों को पूर्ण करते हैं। धन्य एष कूलमूलम श्री रामचंद्रस्य, इन्हें भगवान भास्कर को ही श्री रामचंद्र के कुल के मूल के रूप में स्वीकार किया गया है। यानी उन भगवान श्री रामचंद्र के जो कुल का प्रारंभ है वह भगवान भास्कर से ही है, इसीलिए उन्हें सूर्यवंशी शब्द प्रयोग किया जाता है। तो सूर्यवंश में भगवान श्री रामचंद्र ने जन्म लिया है, इसलिए उनके वंश के मूल के रूप में सूर्य को भगवान भास्कर को स्वीकार करते हैं। प्रणम्य एष विश्वेशाम, यह सभी के लिए, विश्वेशाम समेशाम कृते, एषः एषः भगवान भास्करः प्रणम्यः प्रणाम योग्यः प्रणमार्हः, प्रणाम के योग्य है, नमस्कार के योग्य है। इति उदेशंतम भास्वंतम प्रणमन, इस प्रकार अपने मन में विचार करके उदित होते हुए भगवान भास्कर को प्रणाम करते हुए निज पर्ण कुटीरात, अपने पर्ण से बने हुए कुटिया से निश्चक्राम निकल पड़ा, बाहर निकला। कौन? कश्चित गुरु सेवन पटुः विप्रवटुः, कोई गुरु की सेवा में, गुरु की विपर्या में तत्पर, गुरु की सेवा में पटु विप्रवटु, विप्र बालक, विप्र ब्रह्मचारी अपनी कुटिया से बाहर निकले और भगवान भास्कर को प्रणाम करते हैं। आइए इस गद्य खंड में कुछ विशेष बातों को हम समझें। इसमें सर्वप्रथम शब्द जो आया था निज पर्ण कुटीरात, पर्णस्य कुटीरः पर्ण कुटीरः, इस प्रकार षष्ठी तत्पुरुष समास यहाँ पर होता है। पुनः निजस्य पर्ण कुटीरः निज पर्ण कुटीरः, इस प्रकार तस्मात् निज पर्ण कुटीरात, इस प्रकार यह समस्त शब्द बनता है जिसमें षष्ठी तत्पुरुष समास है। विप्रश्चासौ वटुः विप्रवटुः, कर्मधारय तत्पुरुष यहाँ पर समास है, विप्र भी वही है और वटु भी वही है इस अर्थ में। चर करती डुक्रिय करने इस धातु से वारंवारता के अर्थ में, सातत्य के अर्थ में यंग प्रत्यय होता है, जिसका लुक होकर के चरकर्ती यह बनता है लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में। इसी प्रकार जरहरती भी ह्रिय हरणे धातु से हरण करने के अर्थ में, संहार करने के अर्थ में यह भी यंग लुगंत प्रयोग है, जिसका अर्थ है वारंवार सातत्यता वहाँ पर दृष्टिगोचर होती है। यह भी लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का पद है। बरभरती, यह भ्रिय भरणे धातु से भरण पोषण के अर्थ में जो भ्रिय भरणे धातु है इससे अथवा डुभ्रिय पालन धारण पोषण एवं धातु से भी यह शब्द बनता है। यह भी यंग लुगंत है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में इस रूप की निष्पत्ति होती है। इन तीनों ही शब्दों में हम देखते हैं यंग लुगंत प्रयोग है। यंग लुगंत का अर्थ है वारंवारता, यानी यह इस प्रयोग से कवि यह बताना चाह रहे हैं कि यह सृष्टि का जो हम सकल सामने अपने पूर्व दृश्यमान चराचर जगत को देख रहे हैं, यह इसमें वारंवारता है, यह कालांतर में नष्ट होगी, पुनः इसकी उत्पत्ति होगी, पुनः इसका निर्माण होगा, पुनः यह विनष्ट होगी, पुनः यह निर्माण होगी। इस प्रकार यह जो क्रम है वह निरंतर चलने वाला है। इसलिए उस सातत्य को बताने के लिए यहाँ पर यंग लुगंत का प्रयोग किया गया है। उपतिष्ठन्ते यह प्रयोग देखते हैं। उपतिष्ठन्ते सामान्य प्रयोग है, लेकिन यहाँ पर जो आत्मनेपद है, इस आत्मनेपद के विधान के लिए एक वार्तिक का प्रयोग है, जो उपादेव पूजा संगतिकरणम इतर संगतिकरणम इतरकरणम प्रतिश्रुति वक्तव्यम, इस वार्तिक से यहाँ पर आत्मनेपद का विधान किया गया है। अन्य शब्द आया था कुटीर। कुटी जो है वो छोटे से स्थान के लिए प्रयोग है, ह्रस्व अर्थ में। कुटी शब्द से यहाँ पे र प्रत्यय हुआ है। कुटी शमी शुंडाभ्यो रह, इस सूत्र से र प्रत्यय हुआ है और कुटीर शब्द निष्पन्न हुआ है। निश्चक्राम निरुपसर्ग पूर्वक क्रमुप्राद विक्षेपे इस धातु से लिट लकार में प्रथम पुरुष एक वचन में निश्चक्राम यह शब्द सिद्ध होता है। आगे बढ़ते हैं, आगे मूल पाठ को हम समझते हैं। अहो चिररात्राय सुप्तो अहम स्वप्न जाल परतंत्रेणैव महान पुण्यमयः समयो अतिवाहितः। संध्योपासन समयः अयम अस्मद्गुरुचरणानां तत् सपदि अवचिनोमि कुसुमानि इति चिन्तयन् कदलीदलम् एकम् आकुञ्च तृणशकलैः संधाय पुटकं विधाय पुष्पावचयं कर्तुमारेभे। इसके सामान्य अर्थ को, सरलार्थ को समझते हैं। अहो यह अव्यय है जो कि विस्मयादिबोधक है, आश्चर्य के अर्थ में भी और दैन्य प्रकट करने के अर्थ में भी इसका प्रयोग होता है। चिररात्राय चिररात्रि पर्यंत सुप्तो अहम मैं सोता रहा हूँ। स्वप्न जाल परतंत्रेणैव, स्वप्न अर्थात सुषुप्ति, निद्रा, निद्रा के जाल में वशीभूत होकर, परतंत्र होकर, उसके अधीन होकर के महान पुण्यमय समय अतिवाहितः, महान पुण्यमय जिस समय में अत्यधिक पुण्य हमें प्राप्त हो सकता है, ऐसे समय को हमने अतिवाहितः निरर्थक कर दिया है, बिता दिया है। क्योंकि इस समय को महान पुण्यमय क्यों कहा गया है? क्योंकि भारतीय संस्कृति में प्रातःकालीन वेला को, प्रातःकाल की मंगल वेला को पुण्यमय काल स्वीकार किया गया है। इस समय में ही समस्त शुभ कार्यों की संरचना का विधान किया गया है। ब्रह्मचारी वटुओं के लिए यानी शिक्षार्थियों के लिए, शिक्षार्थियों के जीवन में इस समय का अत्यधिक महत्व है। कहा जाता है कि इस उषस काल में, इस प्रातःकालीन वेला में हम जितना अध्ययन करते हैं वह बहुत लंबे समय के लिए हमारे मस्तिष्क में चिरकाल के लिए स्थापित हो जाता है। हमारी स्मृति उससे दुगनी हो जाती है। इसलिए इस काल को पुण्यमय समय कहा गया है, न केवल विद्यार्थियों के लिए अपितु समस्त, चाहे वह गृहस्थ हो, वानप्रस्थ हो अथवा संन्यास्त हो, सभी के लिए यह समय पुण्यमय कहा गया है।
आगे कहते हैं, संध्योपासन समयः अयम अस्मद्गुरुचरणानाम। यह समय क्या है? संध्योपासना का समय है। अस्मद् गुरुचरणानाम, हमारे गुरुचरणों का, हमारे आचार्य प्रवर का यह संध्योपासन का समय है। संध्योपासन जिसे कि नित्य कर्म के रूप में स्वीकार किया गया है। कर्म की षड्विधता, कर्म की त्रिविधता, अनेक प्रकार के हमारे यहाँ कर्म स्वीकार किए गए हैं, जिसमें नित्य कर्म को यह माना गया है कि नित्य कर्म की यह प्रमुख विशेषता है कि यदि हम इसका आधान करते हैं तो यद्यपि हमें पुण्य लाभ नहीं होगा, परंतु हम पाप क्षय होता रहेगा। और यदि इस समय में हम अपने नित्य कर्मों को यानी कर्तव्य कर्मों का अनुष्ठान नहीं करेंगे, संध्योपासन को हमारा नित्य कर्म कहा गया है, कर्तव्य कर्म कहा गया है, यदि इसका अनुष्ठान नहीं करते हैं तो हमें पाप होगा, अर्थात हम पाप से युक्त हो जाएंगे। अतः कहा गया है कि संध्योपासन हमें नित्य प्रति अहरह करना चाहिए, प्रत्येक दिन हमें संध्योपासना करनी चाहिए। ब्रह्मचारी यानी शिक्षार्थियों के जीवन में संध्योपासना को प्रमुख कर्तव्य माना गया है। इसलिए हमारे इस मूल पाठ का जो ब्रह्मचारी है, जो कि अपने निज पर्ण कुटीरात, अपने पर्ण कुटीर से बाहर आया है, वह संध्योपासना की वेला को समझता है, जानता है और कहता है कि अस्मद् गुरुचरणानाम अयम संध्योपासन कालः, हमारे गुरुचरणों का, हमारे आचार्य प्रवर का यह संध्या उपासना का समय है। तत् सपदि अवचिनोमि कुसुमानी, इसलिए मैं क्या करता हूँ, सपदि शीघ्र ही अवचिनोमि चुनता हूँ कुसुमानी, पुष्पों को, फूलों को मैं शीघ्र ही चुन लेता हूँ, जिससे कि आचार्य की संध्योपासना का जो आचार्य का जो संध्योपासना का काल है वह निरर्थक न हो, वे यथोचित समय में अपनी संध्योपासना कर सके। इति चिंतयन, इस प्रकार से सोचते हुए, चिंतन करते हुए, कदली दलम एकम आकुंच, कदली अर्थात केला, दल अर्थात पत्र, केले के एक पत्ते को, एकम कदली दलम, एक केले के एक पत्ते को आकुंच खींच करके, तृण शकल ही, शकल अर्थात होता है खंड, टुकड़े, तृण शकल तिनकों के टुकड़ों से संधाय जोड़ करके, उस केले के पत्ते को जोड़कर पुटकम विधाय, पुटक यानी एक पात्र के रूप में, जिसे सामान्य भाषा में दोना कहा जाता है, उस दोने का निर्माण करके पुष्पावचयम कर्तुमारेभे, पुष्प चुनने की प्रक्रिया को वह ब्रह्मचारी, वह वटु प्रारंभ कर देता है। यह माना गया है कि ब्रह्मचारियों के कर्तव्यों में गुरु सेवा भी एक महत्वपूर्ण कर्तव्य है। इसीलिए यह ब्रह्मचारी वटु अपने आचार्य प्रवर के लिए पुष्पावचय करने को उद्यत होता है। आइए इस गद्य में जो विशेष पद आए हैं उनको समझते हैं। पहला पद जो विशेष है वह है स्वप्न जाल परतंत्रेण, स्वप्न एव जालम स्वप्न जालम।
कर्मधारय अत्र समासः वर्तते। तस्य परतंत्रेण, स्वप्नजाल परतंत्रेण पुनः अत्र षष्ठी तत्पुरुषः समासः वर्तते। स्वप्न पदस्य कः अर्थः तर्हि अत्र उच्यते? स्यान्निद्रा शयनं स्वापः स्वप्नः संवेश इत्यपि। ये सभी स्वप्न यानी निद्रा के समानार्थक शब्द हैं। निद्रा, शयन, स्वाप, स्वप्न, ये सभी क्या है? स्वप्न यानी निद्रा के समानार्थक शब्द हैं। सपदि, सद्यः सपदि तत्क्षणे, ये तीनों ही शब्द समानार्थक है। कोश में इन तीनों को ही समान अर्थक बताया गया है और इनका अन्यत्र साहित्य में हम यथा अवसर जिस प्रकार से उनकी आवश्यकता होती है, जिन भाषा के प्रवाह को निर्बाध रूप से, अप्रतिहत रूप से प्रारंभ यानी निर्वर्तमान प्रवाहमान रखने के लिए इस जिस प्रकार शब्दों की आवश्यकता होती है उन प्रकार शब्दों को चयन किया जाता है। तृणशकलैः, तृणानां शकलाः खंडाः तृणशकलाः, तैः तृणशकलैः। यहाँ पर हम देख रहे हैं तत्पुरुष समास है, पूर्व में षष्ठी तत्पुरुष और तत्पश्चात तृतीया में इसका प्रयोग होने के कारण तृणशकल यह प्रयोग हुआ है। यहाँ पे शकल शब्द के अर्थ को बताते हुए अमर कोशकार को उद्धृत किया जाता है कि भिज्ञम शकल खंडे वा पुंस्यर्धोर्धम समेंशके। शकल शब्द का अर्थ खंड भी किया जाता है और यदि इसका पुल्लिंग में प्रयोग है तो अर्ध के लिए या सम अंश के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। आकुंच शब्द इस पूरे पद्य में प्रयोग हुआ है, जिसका अर्थ है आ उपसर्ग यानी आ समन्तात कुंच धातु है, जिससे क्त्वा प्रत्यय के स्थान पर ल्यप प्रत्यय करने पर आकुंच शब्द का निर्माण होता है। आकुंच यानी खींच करके, तोड़ करके, ले करके, स्वीकार करके। आइए हम अगले गद्य खंड की ओर बढ़ते हैं। इसके पश्चात जब वह बालक अपने निज पर्ण कुटीर से बाहर निकलता है तो उसका वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि वटुरसौ आकृत्या सुंदरः वर्णेन गौरः जटाभिर्ब्रह्मचारी वयसा षोडश वर्षदेशीयः कम्बुकण्ठः आयतललाटः सुबाहुर्विशाललोचनश्चासीत्। अर्थात वह वटु कैसा है? अब यहाँ पर अपने पर्ण कुटीर से बाहर निकले हुए वटु का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि वटु असौ, यह वटु कैसा है? आकृत्या सुंदरः, आकृति में अत्यंत सुंदर है, और वर्णेन गौरः, वर्ण अर्थात रंग, रंग से वह किस प्रकार है? गौरः, गोरा है। जटाभिर्ब्रह्मचारी, यह प्रकृत्यादिभ्य उपसंख्यानम से तृतीया हुई है। कहा कि जटाभिर्ब्रह्मचारी, वह ब्रह्मचारी किससे प्रतीत होता है? जटाओं से। भारतीय संस्कृति में ब्रह्मचारी के दो स्वरूप प्राप्त होते हैं, मुंडोवा जटिलोवा।
या तो वह मुंडन करा के रहे, संपूर्ण रूप से बालों को उत्सर्जित कर दे, छोड़ दे, अथवा जटा भी यानी बालों को बढ़ने दे, जटाएँ बनाए। तो ये दोनों ही ब्रह्मचारी के परिचय हैं, द्योतक है। इसीलिए ब्रह्मचारी की पहचान के रूप में इसे माना गया है। वर्तमान में हम देखते हैं कि ब्रह्मचारी शिखा रखते हैं, सिर पर चोटी रखते हैं। जब प्राचीन काल में समय था उस समय जटाएँ रखी जाती थी शिखा के स्थान पर, और यदि वह मुंड रहते थे तब शिखा का विचार किया जाता था। वयसा षोडश वर्ष देशीय, और वयसा यानी आयु में षोडश वर्ष देशीय, लगभग सोलह वर्ष की अवस्था को वह प्राप्त था। कंबुकंठ, कंबु यानी शंख, शंख के समान कंठ है जिसका। यह शंख पद का, शंख पद के साथ उपमा देने का तात्पर्य यह न केवल वह देखने में सुंदर प्रतीत होता है, अपितु अपने कंठ से जब वह शब्दों का उच्चारण करता है तो वह अत्यंत मधुर शब्दों का उच्चारण करता है। उसके कंठ से निकलने वाली वाणी अत्यंत मधुर वाणी होती है। इस बात को द्योतित करता है यह विशेषण। आयत ललाटः, आयत अर्थात चौड़ा, विस्तार को प्राप्त, ललाट यानी मस्तक, उनका जो मस्तक है उस ब्रह्मचारी का, उस वटु का, वह कैसा है? आयत यानी विस्तृत ललाट है। सुबाहु, बाहु कैसी है? सुबाहु यानी सुंदर बाहु सुबाहु। विशाल लोचनश्च आसित, और उनके जो लोचन है यानी उनके जो नेत्र हैं वे विशाल है, अर्थात अत्यंत बड़े हैं। इसीलिए नेत्रों की हमारे यहाँ विशेषता जो बताई जाती है, स्त्रियों के लिए कहते हैं मृगी व लोचना उनके, या आपने सुना होगा मीन, मीनाक्षी यानी मीन यानी मछलियों के समान जिनकी आंखें हैं, तो ब्रह्मचारी वटु की भी जो आंखें हैं वो विशाल है यानी बड़ी है, इसीलिए अत्यंत सुंदर है। आइए इस गद्य खंड में जो विशेष शब्द हमें प्राप्त होते हैं उनको हम व्याकरण की दृष्टि से एक बार देख लें। इसमें षोडश वर्ष देशीय यह शब्द प्रयोग किया गया है। षोडश वर्ष इस शब्द से देशीय प्रत्यय करने पर षोडश वर्ष देशीय शब्द सिद्ध होता है। ईषद समाप्ति के अर्थ में यानी लगभग उस अवस्था को संप्राप्त हो चुका है, इस अर्थ में कल्पदेश और देशीयर इन तीन प्रत्ययों का विधान किया गया है। आगे कंबुकंठ, शंख स्यात् कंबु अस्त्रियाम, अर्थात शंख शब्द भी और कंबु शब्द भी समान अर्थ में प्रयोग किए जाते हैं जब वे अस्त्रियाम यानी पुल्लिंग में प्रयोग होते हैं। कंबूरिव कंठो यस्य स कंबुकंठ, कंबु यानी शंख के समान है कंठ जिसका, वह कंबुकंठ है। यहाँ पर बहुव्रीहि समास हुआ है। लोचनम नयनम नेत्रम ईक्षणम चक्षुरक्षिणी इत्यमरः।
इन सभी को समानार्थक माना गया है, पर्यायवाची माना गया है। अर्थात लोचन जो हमने शब्द सुना इस प्रस्तुत गद्य में देखा था, उसके लिए नयन, नेत्र, ईक्षण, चक्षु और अक्षी, इस प्रकार ये सभी शब्द उसी अर्थ को, समान अर्थ को बताते हैं। दीर्घ के लिए शब्द है दीर्घम आयतम। आयत शब्द हमारा प्रयोग हुआ है यहाँ पे, वह दीर्घ के अर्थ में, विस्तार के अर्थ में, चौड़े के अर्थ में है। आइए इस गद्य खंड को हम यही समाप्त करते हैं और शेष चर्चा हम अग्रिम खंड में प्रारंभ करेंगे। धन्यवाद।